Hi everyone, welcome to SSC INSIGHT. आज इस वीडियो में हम लोग SSC selection post phase 10 के एग्ज़ाम के बारे में डिस्कस करेंगे। इन दिनों सबसे ज़्यादा जिस टॉपिक के ऊपर कमेंट आ रहा था वो SSC selection post के ही एग्ज़ाम था। आप लोगों में से बहुत सारे एस्पिरेंट को डाउट है कि ये एग्ज़ाम में सिलेक्शन कैसे होता है, कैसा एग्ज़ाम में एसेट्रा, तो उसके बारे में ही एक डिस्कशन आज करेंगे हम लोग। तो देखिए, SSC selection post phase 10 का नोटिफिकेशन तो आ चुका है, यानी उसका जो भी इम्पोर्टेंट डेट्स है वो आपको साइड में दिख रहा होगा। तो इस बारे में डिस्कस नहीं करते, मेन मुद्दे पे आते हैं जिसमें आपका ज़्यादा डाउट्स है। तो देखिए, SSC selection post एक स्पेशल एग्जाम है SSC के अंडर। क्यों स्पेशल है? क्योंकि SSC selection post के थ्रू जैसे रिक्रूटमेंट होता है वैसा SSC के और कोई भी एग्जाम में रिक्रूटमेंट नहीं होता है। सिलेक्शन पोस्ट के एग्जाम में ऐसा प्रोविजन है कि आप लेवल 1 से लेकर लेवल 6 तक का पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। इंडिविजुअली आपको पोस्ट में अप्लाई करना पड़ता है। कैसे करना पड़ता है वो मैं आपको आगे जाके दिखाऊंगी। इसमें ऐसा प्रोविजन है कि आप लेवल 6 तक का एक पोस्ट ले सकते हैं ओनली गिविंग वन एग्जाम, जहां आपका SSC CGL के थ्रू अगर आपको कोई भी लेवल 6 that is 4200 grade pay का अगर पोस्ट लेना है तो आपको कितना तकलीफ उठाना पड़ता है। बट यहाँ पे अगर SSC selection post का एक लेवल 6 का कोई पोस्ट अगर आपको लेना है तो आप एक ही एग्जाम देकर ही वो पोस्ट ले सकते हैं। देखिए, SSC selection post के थ्रू क्या होता है कि गवर्नमेंट का बहुत सारा डिपार्टमेंट है, सभी डिपार्टमेंट में SSC CGL के थ्रू या CHSL के थ्रू रिक्रूटमेंट नहीं होता है। ऐसे बहुत सारे स्मॉल डिपार्टमेंट्स हैं जहां एक एक पोस्ट के लिए वैकेंसी निकलता है एंड वो एक एक पोस्ट को फिल करने के लिए एक एग्जाम कंडक्ट करना मुश्किल होता है एंड वो रिगोरस भी होता है। इसलिए वो सब स्मॉल नंबर ऑफ वैकेंसीज के लिए SSC selection post के थ्रू रिक्रूटमेंट होता है। सिलेक्शन पोस्ट के through level 1 that is 1800 grade pay से शुरू होकर लेवल 6 that is 4200 grade pay तक आपका रिक्रूटमेंट होता है। यहाँ पे वेरियस पोस्ट के लिए अलग-अलग वैकेंसी निकलता है एंड वो वैकेंसी तीनों टाइप में डिवाइड होता है। एक 10th level का एग्जाम, एक 12th level का एग्जाम, एक ग्रेजुएशन एंड एबव लेवल का एग्जाम। That means आपका ऐसे सिलेक्शन पोस्ट का एग्जाम तीनों लेवल में होता है, 10th level, 12th level and graduation and above level. आप ऐसे ही लेवल वाइज अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे पोस्ट के लिए वैकेंसीज निकलता है, आपको इंडिविजुअली हर एक पोस्ट के लिए आपको अप्लाई करना पड़ता है, जिसको बोलते हैं पोस्ट कैटेगरी। जैसे आप ऑलरेडी देखे होंगे कि ऐसे पोस्ट कोड होता है या पोस्ट कैटेगरी होता है कि N R one three eight two two, N R one four one two two, ये एक एक हर एक पोस्ट कैटेगरी के लिए आपको इंडिविजुअली अप्लाई करना पड़ता है। इंडिविजुअली आपको एप्लीकेशन फॉर्म भी फिल करना पड़ता है।
जैसे कि मैंने थंबनेल पर कहा कि ये फीमेल कैंडिडेट के लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। क्यों है वो मैं आपको बताने जा रही हूँ। देखिए क्या है कि SSC के रूल के अनुसार female candidate SC, ST, PWD and ex serviceman, ये टाइप ऑफ कैंडिडेट्स के लिए फ़ी एग्जेम्प्टेड होता है। उनको application form fill करने के लिए कोई भी फ़ी नहीं देना पड़ता है। अब ये मैंने आपको जो प्रोसेस कहा कि हर एक पोस्ट के लिए आपको अलग-अलग से अप्लाई करना पड़ता है, that means आपको अलग-अलग application form fill करना पड़ता है। तो अलग-अलग application form fill करने के लिए आपको अलग से फ़ी पेमेंट करना पड़ेगा, जो कि फीमेल कैंडिडेट के लिए एग्जेम्प्टेड है। एंड यहाँ पे application form का कोई हाईएस्ट नंबर नहीं है कि आप इतने number of application form ही फिल कर सकते हैं। आप यहाँ पे unlimited number of application form fill कर सकते हैं, ओनली if आप वो पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। कैसे आप एलिजिबल हो कि नहीं ये आपको कैसे पता चलेगा, इसके लिए हर एक पोस्ट के रिगार्डिंग पोस्ट डिटेल्स दिया गया है, वहाँ से आप देख सकते हैं। आपको कैसे देखना है वो मैं आपका आगे जाके दिखाने वाली हूँ। गोल्डन अपॉर्चुनिटी मैं हक के साथ कह सकती हूँ क्योंकि मेरे पास ही अपॉर्चुनिटी आया था, एक नहीं दो नहीं सेवन ऐसे अपॉर्चुनिटीज आया था। मैंने SSC selection post phase seven and phase eight ये दोनों ही selection post के एग्जाम के लिए अप्लाई किया था, जहां मैंने SSC selection post phase seven में seventeen, okay, one seven number of post के लिए सिलेक्टेड हुई थी and SSC selection post phase eight में मैंने नाइनटीन पोस्ट के लिए सिलेक्टेड हुई थी। SSC selection post phase seven में सेवनटीन पोस्ट के लिए मैंने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में अपीयर हुई थी। सभी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का एक्सपीरियंस ऑलरेडी मैंने शेयर किया है, आपको आई बटन में एंड, uh, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। प्लेलिस्ट है selection post के, तो वहाँ से आप देख सकते हैं, वही सब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के एक्सपीरियंस वहाँ पे शेयर किया है मैंने। तो ये फाइनली सेवनटीन पोस्ट में मैंने अपीयर हुआ था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए एंड उसमें मैंने फाइनली सेवन पोस्ट में फाइनल सिलेक्टेड हुई थी। ओके, फाइनल सिलेक्टेड मतलब मेरा डिपार्टमेंट में मेरा नाम अलॉट हो चुका था, मैंने फाइनल सिलेक्टेड हुई थी। And of course just a minute, इससे पहले कि आप ये सोचना शुरू कर दो कि मैं सीट वेस्ट किया, ये किया, वो किया, selection post में एकमात्र ऐसा प्रोविजन है कि अगर आप पोस्ट नहीं लेते हैं तो आपके नेक्स्ट जो है उनको ये पोस्ट दिया जाएगा। क्यों ये प्रोविजन है selection post में? जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में कहा ना कि ये क्या होता है कि स्मॉल नंबर ऑफ वैकेंसीज निकलता है, एक दो ऐसे करके वैकेंसीज निकलता है। अगर वो वैकेंसीज फिल नहीं होता है तो वहाँ पे एक क्रंच रह जाता है स्टाफ का। That's why यहाँ पे क्या होता है कि अगर किसी के नाम फाइनली अलर्ट हो जाता है एंड वो अगर वो पोस्ट नहीं लेता है तो उसके नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट जो फाइनल एलिजिबल है उसको सिलेक्ट किया जाता है।
तो डोंट वरी, जो सेवन पोस्ट में मैं फाइनली सिलेक्टेड हुई थी उसमें मैंने रिजेक्ट किया। मैंने मेल भेजा था, ऑफिशियली उनको मेल भेजा था कि I am not willing to accept this post because मेरा उसके बाद ही SSC CGL 2018 के थ्रू ऑडिटर इन CGDA के पोस्ट में सिलेक्शन हो गया था। ओके, सो दैट्स वाई ये सेवन पोस्ट के लिए मैंने रिजेक्ट किया था, ऑफिशियली उनको मेल भी भेजा था एंड उन्होंने वो मेल को एक्सेप्ट करते हुए मेरे नेक्स्ट जो है उनको वो पोस्ट दिया गया था। ओके, तो ऐसा selection post phase 7 के बाद ऐसा selection post phase 8 में भी मेरा 19 पोस्ट में सिलेक्शन हुआ था। 19 पोस्ट के डीवी के लिए सेलेक्ट होने के बाद मैंने उस प्रोसेस में आगे नहीं गया क्योंकि मेरा ऑलरेडी तब CGL 18 के थ्रू CGD ऑडिटर के पोस्ट में सिलेक्शन हो गया था। मैं ऑलरेडी यहाँ पे जॉब के लिए आ गई थी, तो दैट्स वाई मैंने और प्रोसेस को आगे नहीं बढ़ाया क्योंकि मुझे उसमें जाना ही नहीं है। तो जैसे कि मेरा फाइनली सिलेक्शन हुआ है इसलिए मुझे टू द पॉइंट पता है कि कहाँ क्या होने वाला है ये selection post एग्जाम में। तो अभी के लिए आपको एक रफ आइडिया मिल चुका है कि यहाँ पे आप any number of application form fill कर सकते हैं। अगर आपका एप्लीकेशन फ़ी लगता है तो आपको वहाँ पे एक लिमिटेशन आ ही जाता है क्योंकि हर एक application form के लिए आप सौ रुपये देंगे तो वो थोड़ा सा कॉस्टली हो जाता है। तो अभी आपको कैसे अपने लिए पोस्ट चूज करना है वो मैं आपको स्क्रीन में बताऊंगी, आप ज़रूर वो फॉलो करें एंड उससे आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कि कैसे अपने लिए आपको पोस्ट चूज करना है।
form fill up के प्रोसेस को डिस्कस करने से पहले एक बार आपको ये जानकारी देना चाहूँगी कि टेस्टबुक के प्लेटफॉर्म में एक स्पेशल वीकेंड ऑफर चल रहा है जो आज से स्टार्ट होकर 22 मई तक चलेगा Testbook Pass के लिए। टेस्टबुक के एक साल का पास जो कि 399 में मिलता है उसका ही वैलिडिटी अभी सिक्स मंथ्स एक्स्ट्रा मिलेगा। फ्रॉम 20 टू 22 मई तक ये ऑफर रहेगा। 12 मंथ्स के बदले आप, आपको 18 मंथ के लिए ये पास वैलिड रहेगा। एंड Testbook Pass के बारे में तो पता ही है कि यहाँ पे एक ही पास के अंदर mock test के साथ साथ कोर्सेज भी मिल जाता है। एक ही पास के अंदर different different government exams like SSC, bank, rail सभी टाइप का एग्जाम्स के लिए mock test मिल जाता है। एंड mock test में भी various type of mock test available रहता है, जैसे कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का test, full length mock test, chapter wise test, daily quizzes, sectional mock test, ऐसे different type of mock test मिल जाता है जो कि एक एस्पिरेंट का preparation को इम्प्रूव करने में बहुत मदद करता है। एंड उसके साथ साथ कोर्सेज भी अवेलेबल रहता है, तो एक ही पास में बहुत सारे बेनिफिट मिल जाता है। अगर ये पास लेना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इससे रिलेटेड सभी इंफॉर्मेशन एंड लिंक्स अवेलेबल है, वहाँ पे जाके क्लिक करके आप वो अवेल कर सकते हो। एंड SSCIN ये Coupon Code डालने से आपको मैक्सिमम बेनिफिट मिलेगा। So do check it out the description box to get the maximum benefit.
तो ये रहा SSC का वेबसाइट ssc.nic.in। ओके, ये वेबसाइट पर आपको जाना है एंड राइट साइड पे यहाँ पे जो लॉगिन करने का जगह है, यूजर नेम एंड पासवर्ड देके आपको लॉगिन करना है। ओके,
यहाँ पे लॉगिन करने के बाद आप देख सकते हैं सेकंड में ये आपको दिखाई देगा फेज 10 के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, अप्लाई से पहले आपको यहाँ पे पोस्ट डिटेल्स में जाना है। आप ये नोटिफिकेशन में भी जा सकते हैं, ठीक है। नोटिफिकेशन अब तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा जो भी इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, एंड यहाँ पे पोस्ट डिटेल्स में आपको क्लिक करके देखना है। अब देखिए ये पोस्ट डिटेल्स का विंडो ओपन हो गया। अब यहाँ पे सिलेक्ट रीजन है, ओके। ऐसे selection post रीजन वाइज होता है। रीजन वाइज का मतलब ऐसा नहीं कि आपको ये रीजन में जाके एग्जाम देना पड़ेगा। आप जिस रीजन के लिए अपना प्रेफरेंस देंगे उस रीजन में ही आपका एग्जाम होगा, ओके। ये सिर्फ इस रीजन का पोस्ट कैटेगरीज है, उस रीजन के पोस्ट कैटेगरीज के लिए आप फिल कर रहे हैं, ना कि आपको वहां पे जाके एग्जाम देना है, ओके। तो जैसे कि अगर मैं यहाँ पे नॉर्दर्न रीजन चूज करती हूँ, ओके, एंड यहाँ पे सिलेक्ट एग्जामिनेशन में जाके यहाँ पे फेज 10 में क्लिक करके मैं सर्च करती हूँ। सर्च करते ही आप देखोगे कि नॉर्दर्न रीजन के लिए ये सभी जो पोस्ट है ये आपके सामने ओपन हो जाएगा। देख सकते हैं कि कितने सारे पोस्ट है। देखिए सिर्फ नॉर्दर्न रीजन में इतना सारा पोस्ट, अगर आप अदर जगह पे जाए इतना पोस्ट नहीं होगा अदर रीजन में, नॉर्दर्न रीजन पे सबसे ज़्यादा पोस्ट रहता है, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको बता रही थी कि लेवल 1 से लेकर लेवल 6 तक देखिए सभी टाइप का लेवल यहाँ पे अवेलेबल है, ओके। अभी ये जो पोस्ट कैटेगरीज है ये, ये इसको बोलते हैं पोस्ट कोड या पोस्ट कैटेगरी। इससे आपको फाइंड आउट करना है कि आपको कौन सी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल है, ठीक है। कैसे आपको देखना है, सपोज कि मैं फर्स्ट वाला में जा रही हूँ, ठीक है, laboratory assistant grade 3 minister of finance department of revenue, जो कि लेवल 2 का है, that is 1900 grade pay, okay. Age limit भी आपको चेक करना है, ओके। अगर आप ये एज लिमिट के अंदर आते हैं तभी आप चेक करना। अभी मैं व्यू डिटेल्स में जा रही हूँ, ठीक है। देखिए व्यू डिटेल्स में जाके यहाँ पे आपको क्या चेक करना है, एग्जैक्टली एग्जैक्टली आपको चेक करना है एसेंशियल क्वालिफिकेशन, ये मेनली है। अगर ये क्वालिफिकेशन आपके है तभी आप जाना। अब यहाँ पे क्या बोल रहा है, ट्वेल्थ और equivalent with science from an recognised university, okay, and subject है साइंस। अगर आप ट्वेल्थ में आर्ट्स लेकर पढ़े हो, अगर आपका स्ट्रीम आर्ट्स था तो फिर आपको यहाँ पे अप्लाई नहीं करना है, ओके। अगर आप साइंस लेकर पढ़े हो तभी आप ये जो पोस्ट है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ओके। ये एज लिमिट देख सकते हैं, ये यहाँ पे वैकेंसीज देखते हैं, सभी डिटेल में यहाँ पे रहता है, ठीक है। कहाँ आपका इनिशियल पोस्टिंग होगा, का, क्या आपका जॉब है, क्या आपका ड्यूटीज होने वाला है, सभी यहाँ पे एडिशनल जो भी यहाँ पे इंफॉर्मेशन है वो सभी यहाँ पे अवेलेबल रहता है, ठीक है। तो ये अगर आप इसके लिए एलिजिबल है तो आपको क्या करना है, साइड में नोट करके रखना है कि हाँ N R one three eight two two के लिए आप एलिजिबल है। ओके, ऐसे करके आपको फाइंड आउट करना है। नेक्स्ट मैं देखती हूँ इसको, देखिए इसको बैक करने का कोई जगह नहीं है, इसको क्लोज ही करना पड़ेगा। क्लोज करके फिर से यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ेगा। अच्छा, अभी मैं थोड़ा सा अदर कुछ वेस्टर्न रीजन चूज करती हूँ, ठीक है, एंड फेज टेन में जाकर मैं सर्च करती हूँ। अभी देखिए ये वेस्टर्न रीजन का पोस्ट कोड्स आ गया। ओके, तो देखिए ये फर्स्ट जो है वन थ्री ट्रिपल टू फार्मासिस्ट का पोस्ट है। अब फार्मासिस्ट का पोस्ट है मतलब इसमें कुछ स्पेशल क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड होगा ही। ओके, ये लेवल फाइव का है। तो चलिए इसका डिटेल्स देखते हैं, ठीक है। इसका डिटेल्स में जाके देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है। फर्स्ट तो देखिए यहाँ पे दो ऑप्शंस है, एक फर्स्ट वन एंड एक यहाँ पे सेकंड वन है। कुछ लोगों को लगता है, कुछ लोगों को समझ नहीं आता है कि ये एक या दो, दोनों ही क्या चाहिए या दोनों नहीं चाहिए। ये बीच में जो पंक्चुएशन मार्क है उस सबको पता चल जाएगा। अगर यहाँ पे कुछ और लिखा होता या कुछ होता तो फिर आपको कोई एक चाहिए होता, बट यहाँ पे कुछ नहीं है। दैट मीन्स आपको वन चाहिए, टू चाहिए एंड इसके साथ साथ देखिए लास्ट में थ्री भी है। ओके, तो ये तीनों जो क्वालिफिकेशन यहाँ पे है, ये तीनों क्वालिफिकेशन अगर आपके पास है तभी आप अप्लाई करना। लास्ट वन सबसे खतरनाक है, टू इयर्स एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है। तो ये सब अगर प्रॉपरली आपके पास है तभी आप अप्लाई करना, नहीं तो नहीं अप्लाई करना। बेकार में आपके लिए एक एक्सपेक्टेशन बन जाएगा आपका, बट लास्ट में जाके नहीं होगा अगर ये तीनों ही क्वालिफिकेशन आपके पास नहीं है तो। ओके, तो ऐसे करके आपको देखना है हर एक रीजन में। अगर आप unlimited number of application form fill कर सकते हैं, अगर आप limited number of application form fill कर सकते हैं तो आपको क्या देखना है कि किसमें ज़्यादा वैकेंसीज है। जैसे कि लेवल सेवन का है, आप देख सकते हैं लेवल सेवन का नर्सिंग ऑफिसर का है, लेवल सिक्स का ये साइंटिफिक असिस्टेंट का है, ठीक है। तो जैसे कि ये कुछ कैटेगरीज है जिसमें बहुत लिमिटेड नंबर, इसमें देखा जाएगा कि वन ही होगा इसका वैकेंसी। ओके, देखिए जैसे कि मैंने आपको बोला कि वन है वो भी ओबीसी का है। ओके, इसमें आप अनरिजर्व कैटेगरी से अगर आप अप्लाई करेंगे तो आपका नहीं होगा। ओके, क्योंकि ये सिर्फ ओबीसी कैटेगरी के लिए ये वैकेंसी है। अब इस टाइप कुछ स्पेशल कैटेगरी है जो अगर आपके पढ़ाई से रिलेटेड है तो आपके बहुत काम आ सकता है। ओके, तो ऐसे करके आपको अगर आप limited number of application form fill करना चाह रहे हैं, अगर आप सभी फॉर्म ऐसे नहीं फिल कर सकते तो आपको क्या करना होगा, ऐसे नोट डाउन करने के बाद जो भी लेवल सबसे ज़्यादा अच्छा अच्छा लेवल वाला, मतलब लेवल फोर फाइव सिक्स वाला आप चूज कर सकते हैं, और जिसमें ज़्यादातर वैकेंसी है, जिसमें कोई अगर स्पेशल आपके पास क्वालिफिकेशन है वही मांग रहा है, ऐसा अगर कुछ भी है तो आप उसमें एकदम फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है।
तो ये रहा, ऐसे करके आपको अपना पोस्ट चूज करना है, ओके। एंड इसके बाद जाके यहाँ पे अप्लाई में क्लिक करना है। अप्लाई में क्लिक करने के बाद देखिए अब जिस भी रीजन की पोस्ट कैटेगरी के लिए फॉर्म फिल करना चाहते हैं उसको आपको यहाँ से चूज करना है। सपोज कि आपने नॉर्दर्न रीजन से चूज करना चाहते हैं तो मैंने नॉर्दर्न रीजन का चूज कर लिया एंड उसके बाद यहाँ पे N R one seven triple two के लिए चूज करना चाहते हैं। आप किसी भी पोस्ट के लिए जिसके लिए आप एलिजिबल है आप यहाँ से ढूंढ सकते हैं, ओके। ढूंढ के ऐसे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने से यहाँ पे आपको दिखाएगा कि इसका पोस्ट का नेम क्या है, इसका लेवल ऑफ पोस्ट भी क्या है। एंड उसके बाद यहाँ पे देखिए जो मैं आपको बता रही थी कि प्रेफरेंस ऑफ एग्जामिनेशन सेंटर आप जो देंगे वही होगा, ओके। ऐसा नहीं कि अगर आप ईस्टर्न रीजन से बिलोंग करते हैं, अगर आप नॉर्दर्न रीजन का फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो ऐसा नहीं है कि आपको नॉर्दर्न रीजन में जाके एग्जाम देना पड़ेगा। मेरे बात को ध्यान से सुनिएगा, अगर एक बार ये बात ध्यान से सुन लेंगे तो आपका बहुत टाइम सेव हो सकता है, आपको इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ से आप अपना सेंटर, आप ईस्टर्न रीजन से हो तो आप कोलकाता चूज कर सकते हैं, ओके। ऐसे करके चूज करने से आपको जहां आप चूज करेंगे एग्जामिनेशन सेंटर वहां पे ही आपका एग्जाम होगा, ओके। तो ये फॉर्म मैं और फिल नहीं कर रही हूँ क्योंकि ये फॉर्म फिल करना बहुत ही आसान है, उसमें अलग से कुछ है नहीं, ये मैंने आपको दिखा दिया। एंड नोटिफिकेशन में एकदम लास्ट में अगर आप जाएंगे, एकदम लास्ट, ओके, ये 86 नंबर पेज से शुरू हो रहा है सभी पोस्ट कैटेगरी के रिलेटेड इंफॉर्मेशन जो आपके यहाँ पे जो आप सर्च करके जो देख रहे हैं ऐसे करके, ओके, यहाँ पे नोटिफिकेशन में 86 नंबर पेज पे सभी डिटेल में एक साथ है, आप यहाँ से भी देख सकते हैं। बट यहाँ पे क्या है कि सिर्फ रफली आपका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का जो लेवल है ना वो लिखा है। स्पेशल जो क्वालिफिकेशन है, मतलब अगर आपका एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है और कुछ भी एक्स्ट्रा रिक्वायर्ड है वो यहाँ पे लिखा नहीं है। सो दैट्स वाई यहाँ से चेक करने से अच्छा है कि आप यहाँ जाके ही चेक करिए, ओके। तो आई होप कि आपको अभी और प्रॉब्लम नहीं होगा selection post phase 10 का फॉर्म फिल करने में, ओके।
सो आई होप कि आपको SSC selection post phase 10 के रिगार्डिंग जितना भी डाउट था वो दूर हो गया होगा। कैसे आपको application form fill करना है वो मैंने आपको यहाँ पे डिटेल में बता दिया है। आप ऐसे ही फॉलो करके अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। ये थोड़ा सा टाइम टेकिंग है, थोड़ा टाइम आपको लगेगा, बट अच्छे से टाइम इन्वेस्ट करके करिए क्योंकि ये आपके लाइफ को बदल सकता है। सिर्फ एक एग्जाम देने से आपका सिलेक्शन हो सकता है। आगे और भी सिलेक्शन पोस्ट के रिगार्डिंग मैं वीडियो लेके आऊंगी अगर आपको जरूरत है तो। आज के लिए इतना ही, दैट्स ऑल, थैंक यू।